नमस्कार किसान भाइयों, एग्रीकल्चर वर्ल्ड से यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी किसान भाइयों की एक ऐसी समस्या दूर करने वाला हूं जिससे कि आप सभी किसान भाइयों को काफ़ी ज़्यादा फायदा होने वाला है। जैसे कि आप सभी किसान भाइयों को कमेंट्स होता था कि भाई कौन से गियर बॉक्स है हमारी मशीन में, एक एक का गियर बॉक्स है, एक सवा का गियर बॉक्स है, उसमें कौन सी पुली डालें हम लोग जिससे कि हमारी मशीन के चक्कर और जो हमारे अंदर के थ्रेसर के चक्कर अच्छे आए, जिससे कि हमारा ट्रैक्टर काफ़ी कम डीजल चलाए। तो इसकी संपूर्ण जानकारी मैं आज के इस वीडियो में आप सभी किसान भाइयों को प्रोवाइड करने वाला हूं। तो चलिए किसान भाइयों, बिना टाइम इसकी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने के पहले अगर अभी तक भी आपने हमारे एग्रीकल्चर वर्ल्ड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोज़ आप सभी किसान भाइयों के लिए लाता रहता हूँ। तो चलिए किसान भाइयों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि किसान भाइयों, हम बात करते हैं straw reaper के गियर बॉक्स के बारे में। तो जैसा कि आप सभी किसान भाइयों को कमेंट्स होता है कि भाई RPM हम कैसे मैच करें, यानी कि कौन से ट्रैक्टर के ऊपर कौन सी पुली की मशीन चलेगी और कौन सी straw reaper बेस्ट रहेगी, ऐसे कमेंट्स आते हैं। तो किसान भाइयों, straw reaper तो सभी कंपनियों की लगभग बेस्ट ही होती है, लेकिन अगर आपके ट्रैक्टर के RPM आपके straw reaper के RPM से मैच नहीं हो रहे हैं तो आपका ट्रैक्टर ऑलरेडी डीजल काफ़ी ज़्यादा जलाएगा और काफ़ी ज़्यादा डीजल एवरेज निकालेगा। इसके लिए क्या करना है, मैं आप सभी को सब कुछ सारी चीज़ें डिटेल में एक्सप्लेन करूँगा, इसीलिए मैं आपको कॉपी में सब कुछ समझा रहा हूँ जिससे कि आप सभी किसान भाइयों को काफ़ी अच्छे से समझ पाएँ। अब बाकी किसान भाइयों, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना भी ना भूलिएगा और एग्रीकल्चर वर्ल्ड्स परिवार का हिस्सा भी बनना ना भूलिएगा, जिससे कि आपको ऐसी ही सारी समस्याओं का समाधान की वीडियो सबसे पहले देखने को मिल जाए। सबसे पहले किसान भाइयों, हम बात करते हैं गियर बॉक्स सिस्टम्स की। तो गियर बॉक्स किसान भाइयों लगभग सभी मशीनों में तीन टाइप्स के आते हैं। एक आता है बीस पंद्रह का गियर बॉक्स और एक आता है किसान भाइयों अठारह अठारह का गियर बॉक्स, वहीं एक आता है किसान भाइयों तेईस तेरह का गियर बॉक्स। ये सोचिए कि आपको अठारह अठारह बीस पंद्रह ये तेईस तेरह क्या होते हैं, ये अगर आपको नहीं पता है तो हम नॉर्मली अपनी भाषा में बात करते हैं। तो एक आता है किसान भाइयों एक एक का गियर बॉक्स, जिसको हम बोलते हैं ये आपका गियर बॉक्स हो चुका है, मतलब कि इस गियर बॉक्स में एक पीटीओ सपोर्ट इस साइड से लगती है, आपको पता है, तो एक इधर की साइड में निकल के आती है। अब इस गियर बॉक्स का ये है कि अगर आप इस इसको इस साइड से एक राउंड देंगे तो यहाँ से गियर में से इधर की साइड जो पुली लगी हुई है इस पर भी एक ही राउंड बनेगा, तो उसको हम बोलते हैं एक एक का गियर बॉक्स। फिर एक आता है एक सवा का गियर बॉक्स, जिसको आप एक सवा का गियर बॉक्स बोलते हैं। अगर आप पीटीओ सपोर्ट की इस राड से अगर एक टर्न देंगे तो यहाँ पर जो पुली है वो आपका सवा राउंड, यानी कि एक राउंड और एक से थोड़ा सा ज़्यादा राउंड मारेगी, यानी कि एक पॉइंट पच्चीस हम मान सकते हैं। एक आता है एक डेढ़ का गियर बॉक्स, जो कि आप एक डेढ़ का गियर बॉक्स जिसको आप बोलते हैं, वो उसका ये है किसान भाइयों कि ये आपकी पीटीओ सॉफ्ट के यहाँ से अगर एक राउंड जाएगा तो यहाँ से ये सीधा इसके गियर में से डेढ़ राउंड मारेगा, यानी कि एक राउंड तो पूरा मारेगा ही सही, एक राउंड और आधा टर्न लेगा। इस तरीके से तीन तरीके के गियर बॉक्स आते हैं।
अब किसान भाइयों, अगर आपको गियर बॉक्स चेक करना है तो आप गियर बॉक्स कैसे चेक कर सकते हैं वो मैं आपको बताता हूँ कि आपका गियर बॉक्स कितने का है। यहाँ से जो रॉड गई है, जो कि यहाँ पर आपका जो गियर मोटर लगा है इसमें लगी हुई है। यहाँ से अगर आप पीटीओ सॉफ्ट का एक राउंड मारते हैं तो यहाँ पर जो इस साइड में गियर से इस साइड से जो रॉड निकली है ये कितने राउंड मार रही है, इस रॉड, रॉड का राउंड को आप काउंट कीजिए। अगर यहाँ पर अगर एक राउंड मारने पे ये एक राउंड ही मार रही है तो एक एक का गियर बॉक्स होगा, अदर राउंड मार रही है तो अलग अलग तरीके का होगा। अब हम बात करते हैं RPM को कैसे सेट करना है। किसान भाइयों, नॉर्मली सभी ट्रैक्टर 540 RPM के होते हैं। आप सभी किसान भाइयों को ये बात भली भांति तरीके से पता ही होगी। जैसा कि और सारे ट्रैक्टर ऐसे होते हैं किसान भाइयों जिनमें 1000 RPM भी होते हैं, जैसा कि बहुत सारी कंपनियों के ट्रैक्टर होते हैं जिनमें 540 और 540 ई पीटीओ आती है, लेकिन कई सारों के RPM की अगर हम बात करें तो 1000 RPM की भी लगभग पीटीओ पावर आती है। कई सारे ट्रैक्टरों के RPM ज़्यादा ही होते हैं। इसमें सबसे पहले किसान भाइयों हम बात करते हैं किस तरीके से आपको RPM मैच करना है। तो सबसे पहले तो आपका जो ट्रैक्टर का RPM है वो आपको लिख देना है। चलिए मैं यहाँ पर अपने ट्रैक्टर के RPM लिख देता हूँ। उसी के साथ में किसान भाइयों, जैसे कि आपको पता है, मैंने बताया है मशीन का गियर बॉक्स कैसा है। चलिए हम मशीन का गियर बॉक्स मान लेते हैं, एक एक का गियर बॉक्स है। तो नॉर्मली आपको कुछ भी नहीं करना है किसान भाइयों। अगर नॉर्मली आपका एक एक का गियर बॉक्स है तो यहाँ से पर डायरेक्टली एक एक के गियर बॉक्स से मैं एक बार काउंट करके दिखा देता हूँ। आपको कुछ भी नहीं लिखना है, एक एक का गियर बॉक्स है तो यहाँ पे लिखना है डायरेक्टली पुली की साइज़। मेन पुली आपकी मशीन में कौन सी डली हुई है, जो कि मेन पुली जो है, जैसे कि मेरी मशीन में डली है सोलह की पुली मेन पुली है। उसी के साथ में किसान भाइयों आपको कुछ भी नहीं करना है, सॉरी यहाँ पे इसको भाग दे देना है थ्रेसर की पुली से। थ्रेसर की पुली कितने की डली है, तो जैसा कि किसान भाइयों मेरी नॉर्मली 10 की थ्रेसर की पुली डली है। टोटल आठ सौ चौंसठ RPM निकल रहे हैं मेरे ट्रैक्टर के, यानी कि 540 ट्रैक्टर का RPM जब निकलेगा पीटीओ से तो थ्रेसर के जो RPM है वो आठ सौ चौंसठ निकलेंगे। आप सभी को लगभग पता ही होगा कि पूरे straw reaper में 800 से 1000 RPM के बीच RPM मिलने चाहिए थ्रेसर के, तब जाके आपका ट्रैक्टर दबेगा नहीं, अच्छा चलेगा। अब हम बात करते हैं किसान भाइयों, कई सारे किसान भाई सोचते हैं कि अब हमारा सवा का गियर बॉक्स है तो हमें क्या करना है। यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, 540 1.33 कर देना है। 33 मतलब सवा का आपका गियर बॉक्स है। जैसा कि आपकी जो भी पुली है आपको यहाँ पे वो पुली डाल देनी है, उसको भाग दे देना है, जितनी भी आपकी पुली है, जो भी आपका निकल के आएगा वो यहाँ पर निकल के आ जाएगा। अब नॉर्मली हम बात करते हैं, अगर बोलते हैं बहुत सारे किसान भाई कि हमारा डेढ़ का गियर, गियर बॉक्स है तो वन पॉइंट सिक्स सिक्स से आपको करना है, एक पॉइंट छः छः से आपको गुना करना है। जितने की भी आपकी पुली नॉर्मली चलिए मैं ये 10 की पुली लगा देता हूँ, और जितने की मेन आपकी थ्रेसर की पुली है चलिए वो हम मान लेते हैं 8 की होगी। फिर उसका जो भी वो निकल के आता है वो आप लोग देख लीजिएगा। यानी कि जितने आपके 540 RPM है तो 540 RPM का ट्रैक्टर है या 1000 RPM का ट्रैक्टर है तो वो यहाँ पर आपको रखकर उसको उन, उसकी जिसकी जो भी जो पुलियाँ लगी है उनको एक का गुना करना है, दूसरे का भाग देना है, जो RPM आएगा वो आपके सामने आ जाएगा। जैसा कि नॉर्मली सभी लोगों का कहना है, मैंने कई सारे किसान भाइयों से कमेंट्स किए और कई सारे से पूछा भी है कि नॉर्मली जो थ्रेसर के अपने को RPM चाहिए वो 800 से एक हज़ार और कई सारे किसान भाई 1050 तक भी लगभग चलाते हैं, तो आप 1050 तक भी चाहिए रहते हैं। यानी कि सभी किसान भाइयों का कहना है कि 800 चक्कर से ऊपर चक्कर आपके थ्रेसर में से आने चाहिए, तब जाके आपका ट्रैक्टर नहीं दबेगा और अच्छी परफॉर्मेंस लगभग देगा। बाकी किसान भाइयों, आप सभी किसान भाइयों के एक्सपीरियंस से आपकी क्या राय रहे वो हमें ज़रूर बताइए। साथ ही किसान भाई एग्रीकल्चर वर्ल्ड्स परिवार पर भी नए हैं तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसी वीडियोज़ आप सभी किसान भाइयों के लिए लाता रहता हूँ।